ओम स्री गनिश राय नमदूस्तो एस्टू समाधान यूट्योग चैनल में आपका हाड़ दिख स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 21 अगस्त सौंबार के रासी फल के बारे में की हाँ दिन मिथुन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिवी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सस्क्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मिथुन रासी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो घर परिवार में आज कोई सुब कार संपन होनी की संभावना बन रही है परिवार में आज उत्सव का माहौल हो सकता है संतान पक्ष को लेकर आज आपकी चिंताएं दूर हो सकती है तथा आपको किसी प्रिकार का कोई सेहोगी प्राप्थ होनी की आज संभावना अच्छी बन सकती है ऐसे में सोची समझी रन नीदी के तहद कारे करें जिससे घर में आपका कद बढ़ सके दोस्तों साते सात आज आपका कोई सपना साकार होने वाला है इसलिए अपने कारे पर पूरी तरह से आज ध्यान केंदरित रखें कहीं पुंजी निवेश करना फायदेबंद साबित हो सकता है विद्यार्तियों को पृतियोगिता संबंदित परिक्षा में उचित परिणाम आज हासिल होंगे दोस्तों आज आपके सबी काम आसानी से संपन होने से मन में प्रसनता और ताजिगी बनी रहेगी अचानक से कोई आर्थिक समस्या हल होने से अपने आपको तनाव मुक्त आज आप महसूस करेंगे इस समय ग्रह इस्तिती आपके व्यक्तित्व को प्रभाव साली बना रही है घर तता समाज में आपको अपनी योगता द्वारा मान सम्मान प्राप्त होगा धर्मिक वे आध्यात्मिक छेत्र में आपका आज विसेस रुजहन रहेगा इनकी वज़े से आपकी सोच अधिक शकारात्मक और संतुलित रहेगी दोस्तो साथी साथ दूसरों की सलाह की अपेक्षा अपनी योगता और छमता पर अधिक विस्वास करें दोस्तो आज का दिन आपके सपने और महत्व कांचाओं को पूरा करने का है पूरे मनुयोग से अपने कार्यों के पृति आज आप समर्पित रहें साथी साथ प्रॉपर्टी से संबंदित रुके हुए आज कार्यों आपके पूरे हुँगे इसलिए अपना ध्यान इन पर केंद्रित रखें पैसे संबंदित निवेश के लिए भी आज का दिन बहुती उत्तम है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो अनावशक किसी तरह का आज विवाद उत्पन होने की संभावना बन रही है किसी अन्य वेक्ति की वज़े से घर में आज तनाव का माहुल हो सकता है धन अचल संपत्ती को ले करके विवाद उत्पन होने की भी संभावना बन सकती है यदा कदा उतार चड़ाव उत्पन होने की भी संबाव न होती है तो उससे भी आज आप दूर रहने का प्रियास करें आप के लिए बहतर रहेगा दोस्तों कभी कभी आलस की वज़े से आपके कारों में रुकाबट आ सकती है ध्यान रखें कि थोड़ी सी लापरभाई आपको अपने लक्षे से भटका देगी किसी प्रकार के दुविदा के इस्तिती में किसी अनुभवी व्यक्ति की सला आपके लिए फाइदे बंद रहेंगी दोस्तो साथ साथ आपको एक बात का विशे सुरूप से यह भी धियान रखना है कि कई बार कठोर वानी से अकसर कुछ लोगों में नाराजगी उत्पन हो जाती है इसलिए अपनी बोलचाल का लहजा नरम रखें काम की अधिक्ता का भी प्रभाव आपकी सेहत पर पड़ सकता है इसलिए लगातार आराम भी लेते रहें दोस्तो एगो और अति आत्म विश्वास की भावना आपकी मुख्य कमजोरी है इन पर आप काबू बना कर रखें क्योंकि इस वज़े से कुछ लोगों के साथ संबंद आज आपके खराब हो सकते हैं फौन और मित्रों के साथ अपना समय व्यर्थ ना करें साथिसाथ किसी बाहरी व्यक्ती के हस्त सेप की वज़े से कुछ तनाव उत्पन हो सकता है और घर के बड़े बुजर्गों का अपमान होने की भी आशंका है साथिसाथ आज खर्चों की भी अधिक्ता के कारण बज़ट भी गड़बड़ा सकता है थोड़ा सावधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेने वाली है दोस्तो पती पतनी के आपस में मधूर संबंद रहेंगे वेस्तता के बावजूद परिवार के लिए समय निकानना घर के बातावरन को और भी खुस नुमा बनाएगा परिवार के साथ मनोरंजन वेस्ट सौपिंग में आज समय व्यतीत होगा इससे घर में खुसी का माहौल और अधिक रहेगा साथ साथ ऐ विवाईतों के लिए भी आज कोई अच्छा रिस्टा आ सकता है जिससे उनका मन बहुती प्रसंद रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वेस्टाइ केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो पिछले कुछ दिनों से जिन बिजिनिस पार्टियों से अच्छी बात चीत चली आ रही है आज उनके बहतर परिणाम सामने आने वाले है बहत्वपोन उपलब्दियां आज आपको प्राप्ध होंगी नोकली पेसा वेक्तियों का कोई टारगेट पूरा होने से आज सुकून रहेगा वेविशायक इस्थल पर आज आपका रुत्वा बना हुआ रहेगा कर्मचारियों का अपने कारेक के प्रती पूरी तरह से समणपन भाव रहेगा जिसकी वज़े से काम समय पर आज आपको पूरे प्रतीत होते हुए नजर आएंगे साथ साथ प्रॉपर्टी के वेवसाय से जुड़े लोगों की आज कोई बड़ी डील होने की संभाव ना है साथ ही पबलिक डीलिंग में आज आपको मुनाफा होगा नोकरी पेशा वाले व्यक्तियों को कोई ओफिसियल यात्रा आज करनी पड़ सकती है मीडिया तथा मार्केटिंग संबंदित वेवसाय से जुड़े लोग आज बहतरी इन उपलब्दियां प्राप्त कर सकते हैं इसलिए अपने संपर्क सूत्रों के साथ जादा से जादा समय व्यतित करें दोस्तो आज आपको कारेचित्र में मेहनत के अनुरूप उचित परिणाम हासिल होंगे जिसकी बज़े से आपका मन भहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको किसी समय ठकान और कमजोरी महसूस हो सकती है इसके लिए आप अपने खानपान पर विसेश रूप से ध्यान दें साथ साथ आज आप आरवेदिक चीजों का अधिक से अधिक सेवन करें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो साथ साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद भगवान शिव का शक्कर मिले दूद से अभिशेक करें और शाथ शाथ अपनी मनों काम नए मांगें जा दोस्तो ऐसा करने मातर शेही भगवान भॉलेनाथ बहुत जल्द प्रसन्न होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको सीगर ही सुब फलुक की प्राप्ती होंगी और आपकी समस्त मनों काम नहीं दिल से कमेंट स्बोक्स में जे बहुलेना तवस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद